हाँ जी, अभी हम लोग देखते हैं डिलेड Complication Of Facture. इसमें पहला हम लोग देखते हैं avascular necrosis. Avascular necrosis. Now blood supply तुरंत कट जाती है fracture के टाइम पे, परंतु ये प्रेजेंट थोड़ा सा लेट करता है, प्रेजेंट थोड़ा सा लेट करता है, इसीलिए इसको हम लोग डिलेड कॉम्प्लिकेशंस का ही पार्ट मानते हैं, राइट। अब इसमें क्वेश्चन क्या आता है कि ये होता क्यों है? अगर किसी बोन की ब्लड सप्लाई ऑलरेडी बहुत पुअर है तो उसमें ये बहुत ज्यादा कॉमन है। अगर किसी बोन की ब्लड सप्लाई प्रिकेरियस है, प्रिकेरियस मतलब कभी भी कट सकती है, जैसे स्केफॉइड, स्केफॉइड की ये जो मान लीजिए ये स्केफॉइड बोन है, ब्लड सप्लाई ऐसे गई और इस तरह बीचों बीच में से कट गई, तो ये वाले हिस्से की ब्लड सप्लाई तो गई, तुरंत कट जाएगी, कोई और ब्लड वेसल भी नहीं है जो इसको सप्लाई कर सके, राइट। अब इसमें वो पूछते हैं आपसे कि कौन-कौन सी ऐसी बोन्स हैं, कौन-कौन से ऐसे fractures हैं जहां पे एवास्कुलर नेक्रोसिस होने के बहुत ज्यादा चांस हैं। जैसे नेक ऑफ फीमर, इसका fracture हुआ अगर, तो तुरंत आपके मरीज में ये कॉम्प्लिकेशन डेवलप होने के चांस बढ़ जाएंगे। स्केफॉइड का अगर fracture हुआ तो तुरंत आपके मरीज में एवास्कुलर नेक्रोसिस होने के चांस बढ़ जाएंगे। टेलस बोन ऑलरेडी बहुत पुअर है इसकी ब्लड सप्लाई, अगर fracture हुआ तो एवास्कुलर नेक्रोसिस होने के चांस बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएंगे। पोस्टीरियर डिसलोकेशन होती है अगर हिप जॉइंट की, तब भी एवास्कुलर नेक्रोसिस होने के चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो इसका ट्रीटमेंट क्या है? इसका ट्रीटमेंट क्या है? इसका ट्रीटमेंट क्या है? या तो उस बोन को काट दो, ऑस्टियोटोमी कर दो, या हम लोग इसमें क्या कर सकते हैं, मसल पेडिकल फ्लैप लगा सकते हैं। कोई जिंदा मसल को बोन के पास रख सकते हैं, वो उसकी थोड़ी-थोड़ी ब्लड सप्लाई को बढ़ा देता है, थोड़ी बहुत ब्लड सप्लाई को बढ़ा देता है, राइट। नाउ अब इसमें एवास्कुलर नेक्रोसिस कई बार स्पॉन्टेनियस हो जाता है बिना fracture के भी, जैसे पर्थीज डिजीज डिटेल में पढ़ा हुआ है हमने, या आपने देखना है वीडियो तो आपने पढ़ना है अभी, उसमें बिना fracture के भी एवैस्कुलर नेक्रोसिस हो जाएगा। हिप जॉइंट का टॉपिक है पर्थीज डिजीज, बिना fracture के भी उसमें एवैस्कुलर नेक्रोसिस हो जाएगा, राइट। ट्रीटमेंट इसका यही है, या तो टूटी हुई बोन को काट दो, या मतलब डेड बोन को काट दो, या मसल, जिंदा मसल को साथ ला के रख दो। आगे चलते हैं, अब हम क्या देखेंगे, nonunion and malunion. Nonunion and malunion. पहले हम लोग आपके साथ देख लेते हैं nonunion, राइट। तो सबसे पहले nonunion की हम डेफिनेशन देखेंगे। nonunion क्या है? Fracture which fails to unite at the end of 9 months. 9 महीने हो गए हड्डी टूटे हुए, अभी तक भी हड्डी जुड़ी नहीं है, राइट। इसी तरह एक होता है delayed union. Delayed union, delayed union means fracture which fails to unite at the end of 5 months. 5 months. अब बहुत सारे कॉज हो सकते हैं, बहुत सारे कॉज हो सकते हैं। क्या-क्या कॉज हो सकते हैं nonunion के कॉजेस? पहला तो वही सिस्टेमिक कॉज, जैसे पुअर न्यूट्रिशन, आपका मरीज कैल्शियम विटामिन डी ले ही नहीं रहा तो fracture कहां से जुड़ेगा? रोटी खाने को नहीं है, विटामिन डी कहां से खाएगा? Poor nutrition. दूसरा, आपका मरीज सिगरेट पीता है बहुत ज्यादा, आपके मरीज को कोई भी ऐसी बीमारी है जिससे ब्लड का फ्लो उस जगह पे वीक हो जाता है, राइट, उस जगह पे वीक हो जाता है, राइट। चौथा, लोकल फैक्टर, अगर इंफेक्शन हो गई है fracture वाली जगह की, फाइन, सॉफ्ट टिश्यू टूटे टुकड़ों के बीच में आ गया है, राइट, उस सिचुएशन में भी ब्लड सॉरी हीलिंग नहीं होगी।
Loss of blood supply. अब इसमें कई बार क्या होता है, एनाटॉमिकल फैक्टर्स भी होते हैं। एनाटॉमिकल फैक्टर्स जैसे कि जॉइंट के अंदर कोई fracture हो गया, इंट्रा कैप्सुलर fracture. रिमेंबर, इसमें हमें याद रखना है कि जो बोन इनसाइड द जॉइंट होती है, यानी intra articular part of bone, bone का वो हिस्सा जो जॉइंट के अंदर है, वहां पे सेलुलर पेरियोस्टियम नहीं होती, सेलुलर पेरियोस्टियम नहीं होती वहां। अब इसका निमोनिक है femur neck. Neck of femur पे दो चीजें होती हैं जी, एक तो रहती है पुअर ब्लड सप्लाई और दूसरा वहां पे सेलुलर पेरियोस्टियम नहीं होती, सेलुलर पेरियोस्टियम नहीं होती। लेटरल कंडाइल ऑफ ह्यूमरस में, इसमें क्या होता है, बोन के दो टुकड़े हो गए ह्यूमरस के, एक तो बड़ा टुकड़ा ह्यूमरस का और दूसरा छोटा सा टुकड़ा लेटरल कंडाइल। अब होता क्या है कि लेटरल कंडाइल पे लगे होते हैं एक्सटेंसर मसल्स, वो उसको खींच के दूर ले जाते हैं। ह्यूमरस बेचारी वेट करती रहती है कि कब ये वापस आके मेरे साथ जुड़ेगा, लेकिन जो एक्सटेंसर मसल्स हैं उसको मेन बोन के साथ वापस जुड़ने ही नहीं देते, तो मसल पुल के कारण भी nonunion होता है। उसी तरह लोअर थर्ड ऑफ अल्ना में भी ये प्रॉब्लम आती है। Body of talus blood supply बहुत ज्यादा पुअर है। लोअर थर्ड ऑफ टिबिया में तो मोस्ट कॉमन है nonunion. अगर बॉडी में कहीं भी fracture यूनाइट नहीं हो रहा तो हम देखेंगे कि लोअर थर्ड ऑफ टिबिया का ही है वो fracture जो कि यूनाइट नहीं हो रहा, राइट। स्केफॉइड, स्केफॉइड में हम लोग पढ़ेंगे जब अपर लिम्ब का टॉपिक देखेंगे तो देखेंगे कि स्केफॉइड का प्रॉक्सिमल पोल अक्सर ही एवैस्कुलर नेक्रोसिस का, सॉरी, nonunion का शिकार हो जाता है। nonunion, एवैस्कुलर नेक्रोसिस दोनों एक ही बोन में होते हैं कॉमनली। आप देखो, याद कीजिए अभी हमने पढ़ा था एवैस्कुलर नेक्रोसिस, वो भी इन्हीं बोन्स में हो रहा था, स्केफॉइड में, टेलस में, नेक ऑफ फीमर में। तो ये दोनों मिलती जुलती कॉम्प्लिकेशंस हैं। हमें पता कैसे चलेगा कि nonunion हुआ है? थोड़ी सी स्पेस ले लेते हैं।
तो क्या पढ़ना है? Clinical feature. आपके मरीज में fracture वाली जगह पे हाथ लगाने पर अभी भी दर्द हो रहा होगा, परसिस्टेंट टेंडरनेस, ये कॉमन क्लिनिकल फीचर है nonunion का। अब nonunion हो गई भाई, हो गई तो हो गई, इलाज करो। ट्रीटमेंट क्या है? सर्जरी करो, open reduction, internal fixation. Open reduction मतलब स्किन पे कट मारो और internal fixation, internal fixation. Open का मतलब आपने स्किन पे कट दिया, रिडक्शन का मतलब दोनों टूटे हुए हिस्सों को पास पास लाके रखा। इंटरनल फिक्सेशन यानी कि आप वहां पे प्लेट लगाओ, स्क्रू लगाओ, नेल लगाओ, कैसे भी करो, और बाद में स्किन को बंद कर दो। ये इसका ट्रीटमेंट है, open reduction, internal fixation, right. आगे चलते हैं, आगे चलते हैं और आपके साथ क्या पढ़ते हैं? Malunion. सीधी सी बात है, हड्डी टूटे और उसके बाद सीधी ना जुड़े, राइट। तो Malunion क्या है? Fracture which fails to unite in proper anatomical and functional position. मरीज की टांग मान लो टेढ़ी जुड़ जाए, वो तो बेचारा फंक्शन सही से कर नहीं पाएगा। टांग की बोन्स का काम क्या है? मरीज को चलाना, वो तो सीधा चल नहीं पाएगा। अब इसमें देखो ये किसमें कॉमन है? कैंसलस बोन में। मान लीजिए आपके मरीज को क्लेविकल का fracture हुआ, क्लेविकल में अगर fracture हुआ तो दो हिस्से हो जाएंगे बोन के, आउटर और इनर। इनर हिस्से को स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड मसल खींच के ले जाएगा ऊपर, आउटर हिस्से को ग्रेविटी खींच के ले जाएगी नीचे। अब ये बनी किससे है? कैंसलस बोन से। तो फटाफट ये बोन जुड़ेगी। कैंसलस बोन का fracture बहुत जल्दी हील होता है, जैसे टेढ़ी पड़ी थी वैसे ही जुड़ जाएगी, राइट। तो मान के चलिए कि fracture से पहले क्लेविकल एकदम सीधी थी, लेकिन बाद में थोड़ी सी टेढ़ी हुई क्योंकि इसको स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड मसल ऊपर ले गया और इसको ग्रेविटी नीचे ले गई, यहीं पे ये जुड़ गई, यहीं पे जुड़ गए, Malunion, राइट। ये याद रखना है। नाउ ये होती क्यों है? मसल पुल के कारण, fracture जल्दी जुड़ जाए उसके कारण। बोलते हैं जल्दी का काम शैतान का, पर जल्दी जुड़ जाए fracture तो टेढ़ा मेढ़ा ही जुड़ेगा, right. Now it is common at the ends of long bone. क्यों भाई? एंड ऑफ लॉन्ग बोन के आसपास होता है मेटाफाइसिस। टोटल एक्सट्रीम एंड पे क्या होगा? एपिफाइसिस। उसके थोड़ा सा आगे आएंगे तो क्या होगा? मेटाफाइसिस। बीचों बीच क्या पड़ा है? डायाफाइसिस। मान लीजिए ये बोन है, एंड पे एपिफाइसिस, साथ के साथ ही पड़ा है मेटाफाइसिस, और बीच में इतना लंबा चौड़ा डायाफाइसिस। तो एंड ऑफ लॉन्ग बोन पे क्या रहता है? मेटाफाइसिस। नाउ मेटाफाइसिस पे एक स्पेशल एनाटॉमी होती है कि most of the bone is cancellous. अब कैंसलस बोन में क्या होता है? रैपिड हीलिंग, फटाफट से जुड़ जाता है fracture, जो है जहां है जैसा है जुड़ गया, राइट। अब इसीलिए आप देखो इसका निमोनिक क्या है? M I S C, intertrochanteric fracture of femur. ये कहां है? मेटाफाइसिस में, ग्रेटर ट्रोकेंटर और लेसर ट्रोकेंटर के बीच में fracture मेटाफाइसिस पे है, बहुत जल्दी जुड़ेगा। सुप्राकॉन्डाइलर fracture ऑफ ह्यूमरस, भाई जी ये भी कहां है? मेटाफाइसिस में। कॉलिस fracture ये भी किसके पास है? मेटाफाइसिस के पास। डिस्टल रेडियस का fracture है कॉलिस। <clears throat> क्लेविकल fracture में आपको मालूम है कि clavicle almost entirely cancellous bone है, फटाफट से fracture हील होता है। ऑल सेड एंड डन, लो जी हो गया Malunion. तो अब करना क्या है? अब आपने करना है करेक्टिव ऑस्टियोटोमी। किसी तरह बोन को काट के उसको सीधा करो। दूसरा इसका तरीका क्या है? ऑस्टियोक्लासिस। बड़ी what is osteoclasis? Osteoclasis क्या है? दोबारा बोन को तोड़ दो, जहां से पहले टूटी थी फिर से तोड़ दो और सही करके जोड़ो, रिक्रिएशन ऑफ fracture. और उसके बाद आप खुद से सही तरीके से जोड़ेंगे। कैसे? Open reduction and internal fixation, open reduction and internal fixation. ये तरीका है मैल्यूनियन को सही करने का, राइट जी। आगे चलते हैं, अगली लेट कॉम्प्लिकेशन पढ़ते हैं। अगली लेट कॉम्प्लिकेशन क्या है? मायोसाइटिस ऑसिफिकैंस। मायोसाइटिस ऑसिफिकैन। अब इसके नाम तो कई हैं, जैसे इसका नाम है स्टर्नर ट्यूमर, बट असल में ये क्या है? सो प्रैक्टिकली स्पीकिंग ये है क्या? Ossification of fracture haematoma in muscles. Bone के दो टुकड़े हुए, दोनों टुकड़ों के बीच में क्या आ गया? Fracture haematoma. पांच स्टेजेस से निकलता हुआ वो fracture हीमाटोमा मैच्योर बोन बन जाएगा। कौन सी पांच स्टेजेस? पांच स्टेजेस हैं fracture haematoma, stage of inflammation, stage of callus, stage of consolidation and stage of modelling. अब ये टूटी हड्डियों के बीच वाला जो हीमाटोमा था, यहां दिखाता हूं, देखिए, मान लीजिए ये हड्डी ऐसे टूटी है, लो जी, इन दोनों के बीच में आ गया ये fracture हीमाटोमा। हमें मालूम है कि ये हीमाटोमा ने आज नहीं तो कल बोन बन जाना है, राइट। अब मान लीजिए ये स्किन है और आसपास पड़े हैं मसल्स, आसपास पड़े हैं मसल्स। जो fracture वाला हीमाटोमा इन मसल्स के अंदर एंटर कर गया, बोन वहां भी बन जाएगी, बोन वहां भी बन जाएगी। तो myositis ossificans is ossification of fracture haematoma in muscles. आपको फोटो दिखाते हैं, देखो जी, ये है वो हीमाटोमा जो मसल्स के अंदर एंटर कर गया था। आप देख सकते हैं कि उसमें बोन बन गई है जो एक्सरे पे नजर आ रही है। एक और देखिए, ये जो हीमाटोमा, एच टी मतलब हीमाटोमा, मसल्स के अंदर एंटर कर गया था, वहां भी बोन बन गई है, मायोसाइटिस ऑसिफिकैंस, राइट। अच्छा, ये प्रॉब्लम स्पेशल क्या है? It is common, ये बीमारी, ये प्रॉब्लम, ये कॉम्प्लिकेशन किसमें है? It is common in children. क्यों? Because they have thick and highly osteogenic periosteum. बच्चों की पेरियोस्टियम इतनी ज्यादा थिक होती है, उसमें इतने ज्यादा स्टेम सेल्स होते हैं कि फटाफट वो जहां दिखेगा हीमाटोमा वहां बोन बनानी शुरू कर देंगे। ऊपर से बच्चों में जो पेरियोस्टियम है that is loosely adherent, bone को बहुत धीमे से बड़ा लाइटली चिपकी होती है। जैसे fracture हुआ पेरियोस्टियम बोन से अलग हो गई और स्टेम सेल छोड़ने शुरू कर दिए, स्टेम सेल छोड़ने शुरू कर दिए। नाउ बच्चों में कॉमन होने के अलावा it is common in massage. अगर आपके पेशेंट आपके पास आने से पहले किसी मालिश वाले के पास चले गए, उसने जोर जोर से मालिश कर दी, सारा हीमाटोमा मसल्स के अंदर तक पहुंच जाएगा और सब जगह बोन ही बोन बन जाएगी, सब जगह बोन ही बोन बन जाएगी, right. Now most common joint affected, चाहे बच्चा हो चाहे बड़ा हो, मोस्ट कॉमन जॉइंट कौन सा है जी? एल्बो। एल्बो के आसपास ये बहुत ही ज्यादा कॉमन है। अच्छा, इसमें हम एक्सरे पे क्या देखते हैं? एक्सरे पे अक्सर हमें ये गलती लग जाती है कि ये शायद कोई बोन ट्यूमर है। It may appear as bone tumour. Surgery में, ऑर्थो में प्रैक्टिस जब भी आप करेंगे, आप देखेंगे कि हमेशा आप एक एक्सरे व्यू पे रिलाई नहीं करेंगे। आगे से देखेंगे बोन को, साइड से देखेंगे, पीछे से देखेंगे, फाइन। मिनिमम दो एक्सरे व्यू हमें चाहिए ही चाहिए। फॉर एग्जाम्पल इसमें आप देखिए ये कैसा है, लेटरल व्यू, और ये कैसा है, एपी यानी एंटीरो पोस्टीरियर व्यू। मैं जूम करता हूं। आप एपी व्यू में जब आप देखते हैं तो क्या देखते हैं कि शायद ये बोन से निकलने वाला कोई ट्यूमर है, जबकि लेटरल व्यू में आप देखते हैं तो आप देखते हैं नहीं नहीं, ये वाइट सी लाइन आपको नजर आ रही है जिसमें मैं डॉट्स बना रहा हूं, ये बोन का कॉर्टेक्स है, डॉट्स नजर नहीं आए, ये जो डॉट्स मैं बना रहा हूं, राइट, थोड़े और मोटे कर देते हैं जी, हमारा क्या है ये, आप देख रहे हो कि ये बोन का कॉर्टेक्स है। क्या देखते हो कि ये स्वेलिंग तो बोन से बिल्कुल अलग है, तो दूसरे एक्सरे व्यू पे आपको क्लियर कट पता लग जाएगा, राइट। एक एक्सरे पे व्यू पे आपको लगेगा कि शायद ये बोन से निकलने वाला ट्यूमर है, बट दूसरे एक्सरे व्यू पे आपको क्लियर पता लग जाएगा कि नहीं, ये बोन का ट्यूमर नहीं है, उससे बिल्कुल अलग है। Fine. So two x-ray view may demonstrate it to be arising away from the bone, away from the bone. अच्छा, दूसरा एक और चीज देख लेते हैं कि इसमें और ट्यूमर में क्या-क्या फर्क है। यहां लिखते हैं। तो मान लीजिए आपके पेशेंट को ट्यूमर है और दूसरे पेशेंट को मायोसाइटिस ऑसिफिकैंस है, क्या-क्या फर्क आएंगे? ट्यूमर ये तो बोन से निकल रहा है, तो it will be continuous with bone. Myositis ossificans will be away from bones, bone से दूर होगा, राइट। ट्यूमर में inner part will be very dense, वहां पे बहुत ज्यादा ट्यूमर सेल्स हैं तो बहुत ज्यादा डेंस होगा। Outer part will be less dense. Myositis ossificans में बिल्कुल उल्टा होगा, inner part is less dense, outer part is very dense. ऐसा क्यों? क्योंकि अगर आपको याद हो तो नॉर्मल बोन में भी ऐसा ही होता है, नॉर्मल बोन में भी बिल्कुल ऐसा ही होता है। नॉर्मल बोन में आपको याद हो तो आउटर पार्ट होता है कॉर्टिकल, और आपको याद है कॉर्टिकल पार्ट बहुत ज्यादा डेंस होता है। इनर पार्ट आपको पता है कि वो होता है कैंसलस, और आपको पता है कैंसलस बोन लेस डेंस होती है। तो मायोसाइटिस ऑसिफिकेंस नॉर्मल बोन ही तो है, बस इतना फर्क है कि ये बोन मसल्स के अंदर जाके बनी है, मसल्स के अंदर जाके बनी है। ट्रीटमेंट इसकी हम करेंगे एक्सिजन।
लेकिन तभी पंगा लेंगे अगर आपके मरीज को इससे कोई तकलीफ है। Only if the patient is symptomatic. कैसे हो सकता है मरीज सिम्टोमेटिक? हो सकता है मायोसाइटिस ऑसिफिकैंस, किसी नर्व को दबा रहे हो आपके मरीज को दर्द होगा, किसी आर्टरी को दबा रहे हैं आपके मरीज को दर्द होगा। सिर्फ उसी सिचुएशन में आपने करना है, अदरवाइज कुछ नहीं करना, अदरवाइज कोई पंगा आपने इसके साथ नहीं लेना। मायोसाइटिस ऑसिफिकैंस, राइट। आगे चलते हैं। अब जी हम लोग आपके साथ पढ़ेंगे कॉम्प्लेक्स रीजनल पेन सिंड्रोम। इसके बहुत सारे नाम हैं। इसका नाम क्या है? सुडेक ऑस्टियोडिस्ट्रॉफी। इसका नाम क्या है? एल्गो डिस्ट्रॉफी। और इसका नाम क्या है? Complex regional pain syndrome, complex regional pain syndrome. Now, होता क्या है कि जब भी आपके मरीज को fracture हुआ, देखिए जरा इसको जूम कर लेते हैं। लो जी, आपके मरीज को हुआ था कोई fracture जो कि हील कर गया समय के साथ। समय के साथ साथ मान लीजिए ये fracture हील कर गया, समय के साथ साथ जो नर्व कट गई थी वो भी किसी तरह चलो हील कर गई, लेकिन नर्व हील तो की, परंतु उसके ऊपर क्या आ गया? स्कार। ये कौन सी नर्व है? सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की नर्व है। अब होगा क्या? होगा ये कि इसके ऊपर जो इंपल्स ट्रेवल कर रही है वो इरेटिक हो जाएगी, उबड़ खाबड़ हो जाएगी, वो नर्व अच्छे से ट्रेवल नहीं कर पाएगी। तो कभी सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की एक्टिविटी बहुत ज्यादा, कभी बहुत कम, कभी बहुत ज्यादा, कभी बहुत कम, राइट। तो पहले देखते हैं है क्या, फिर मैं आपको क्लिनिकल फीचर समझाता हूं। Complex regional pain syndrome. Now it is a vague painful condition. It is a vague painful condition. पता ही नहीं चलता कारण क्या है। मरीज आके बोलता है कि डॉक्टर साहब इतना दर्द तो fracture के टाइम पे नहीं हुआ था जितना अब हो रहा है, राइट। सो पेन पहली बात तो बहुत सीवियर, दूसरी बात out of proportion to original trauma. Original trauma से भी ज्यादा पेन, ओरिजिनल ट्रॉमा से भी ज्यादा पेन होगी आपके मरीज को। अब इसका कॉज क्या है, इसको ऐसे कर लेते हैं। इसका cause, cause is inappropriate sympathetic stimulation. आपको पता है कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की नर्व्स क्या करती हैं? वेजोकॉन्स्ट्रिक्शन, कॉजिंग वेजोकॉन्स्ट्रिक्शन, मतलब आर्टरी को नैरो करेंगी। नाउ प्रॉब्लम क्या है बॉडी में, फिजियोलॉजी क्या कहती है कि vasoconstriction of arteries it causes dilatation of capillaries, it causes dilatation of capillaries. अब डायलिटेशन ऑफ कैपिलरीज के कारण इनिशियली तो होता है बहुत ज्यादा एडीमा, तो स्किन लगती है वार्म क्योंकि डायलेटेड कैपिलरी में से हीट भी बाहर निकल रही है, वार्म एंड शाइनी। बट कब तक, कब तक वार्म एंड शाइनी बने रहेंगे जब पीछे से ब्लड ही नहीं आ रहा? तो लेटर स्टेजेस में स्किन हो जाती है बहुत ही ज्यादा थिन, एकदम पतली सी। इसके अलावा आपके मरीज की हड्डी को ब्लड जब नहीं जाता तो वो जगह जगह से मरने लगती है, पैची रेयरिफैक्शन, पैची रेयरिफैक्शन, यहां वहां से बोन थोड़ा सा वीक होने लगती है। अब इसका ट्रीटमेंट क्या है? फिजियोथेरेपी से सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की एक्टिविटी इंप्रूव होती है। दवाइयां देनी है तो कौन सी? बीटा ब्लॉकर्स। और अगर कुछ भी नहीं चले तो हमें क्या कर देनी है? सिंपैथेक्टमी। मरीज को दर्द से राहत तो देनी है किसी तरह से, राइट। ये था हमारा कॉम्प्लेक्स रीजनल पेन सिंड्रोम।